Hello everyone, I am Trupti. Welcome to NPC and chapter three motion in straight line का लास्ट कॉन्सेप्ट हमारा Relative velocity है। ठीक है, ये टॉपिक आपका बचा हुआ था तो ये आज हम कवर करेंगे इस वीडियो लेक्चर में एंड इस पे बेस्ड कुछ एग्जांपल्स हैं वो करेंगे। ठीक है, सो Relative velocity होता क्या है? तो हमने velocity तो पढ़ा है, velocity क्या होता है? Displacement upon time. Okay, clear है। बट relative velocity क्या होता है? Relative velocity या फिर रिलेटिव acceleration भी होता है। जो भी आप, आपकी जो वेक्टर टर्म्स हैं, जैसे acceleration है, displacement है और स्केलर भी आ जाता है, distance भी है, वो क्या है? रिलेटिव होता है। रिलेटिव इन द सेंस आप कहाँ से ऑब्जर्व कर रहे हो उसे, ठीक है। मीन्स एक एग्जांपल लेंगे, उसके थ्रू आपको Relative velocity का कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। देखिए, एक सबसे इम्पोर्टेंट जो थिंग है Relative velocity में, that is the frame of reference. ठीक है, क्या है? Frame of reference. Frame of reference क्या होता है? तो फ्रेम ऑफ रेफरेंस वो ऑब्जर्वर पॉइंट होता है जहाँ से आप किसी भी ऑब्जेक्ट को ऑब्जर्व करते हैं। ठीक है, रेफरेंस पॉइंट या फ्रेम ऑफ रेफरेंस क्या होता है? वो प्लेस होता है, वो पॉइंट होता है जिसमें से ऑब्जर्वर ऑब्जर्व करता है किसी भी चीज को। ठीक है, तो हम इसे ऑब्जर्वर भी बोल सकते हैं। फ्रेम ऑफ रेफरेंस का मीनिंग क्या होता है? ऑब्जर्वर। देखिए, एक एग्जांपल लेते हैं हम। दे, आप एक ट्रेन में बैठे हैं, ठीक है, एक पर्सन है, या आप, आप बैठ जाइए ट्रेन में, ठीक है, यहाँ पर आप बैठे हुए हैं और यहाँ ग्राउंड पे एक पर्सन है जो कि ट्रेन को देख रहा है। ठीक है, ये स्टैटिक पोजीशन में है, ठीक है, इसका पोजीशन चेंज नहीं हो रहा है, ये क्या है? स्टेशनरी पोजीशन पे है। और ट्रेन सपोज कर लीजिए कि 10 मीटर पर सेकेंड स्पीड जो ट्रेन की है, 10 मीटर पर सेकेंड स्पीड से वो रन कर रही है। ठीक है, तो velocity आपके रिस्पेक्ट में ट्रेन की डिफरेंट होगी एंड अगर आप जाकर ट्रेन में बैठ जाएं तो आपके रिस्पेक्ट में फिर ट्रेन में जो बैठा हुआ व्यक्ति है उसकी velocity डिफरेंट होगी। ठीक है, मीन्स अभी आपकी velocity क्या है? अभी आपकी velocity जीरो है क्योंकि आप तो स्टेशनरी हो, ठीक है, आप खड़े हुए हैं, आप चल नहीं रहे हैं, तो आपकी जो velocity है वो जीरो मीटर पर सेकेंड। अब हम इस पॉइंट को जहां पर ट्रेन चल रही है, ट्रेन का जो एरिया है या ट्रेन का जो पॉइंट है, ठीक है, ट्रेन के अंदर से जो व्यक्ति देख रहा है उस पॉइंट को हम उस फ्रेम ऑफ रेफरेंस को ए सपोज कर लेते हैं। क्या सपोज किया हमने कि ट्रेन का जो रेफरेंस पॉइंट है या फ्रेम ऑफ रेफरेंस है वो ए है एंड यहाँ पर जो पर्सन खड़ा हुआ है, ठीक है, स्टेशनरी पोजीशन में है, उसका फ्रेम ऑफ रेफरेंस में उसका ऑब्जर्वर पॉइंट जो है वो हम बी कंसीडर कर लेते हैं। ठीक है, तो अगर ट्रेन, सॉरी, अगर इस व्यक्ति, इस पर्सन के रेस्पेक्ट में बात की जाए ट्रेन की स्पीड, तो ट्रेन की स्पीड 10 मीटर पर सेकेंड होगी। बट यही व्यक्ति अगर ट्रेन में बैठ जाए देन इसके रेस्पेक्ट में ट्रेन में बैठे हुए पर्सन की velocity क्या होगी? अब उसे लगेगा कि वो व्यक्ति चल नहीं रहा है, ठीक है, वो स्टेशनरी है, मतलब velocity क्या हो जाएगी, जीरो, ठीक है। हम सपोज कर लेते हैं इसकी velocity जो है वो वी बी है और ट्रेन में जो पर्सन बैठा हुआ है उसकी velocity ए है, ठीक है। सो relative velocity का जो कॉन्सेप्ट है, जो फॉर्मूला है, छोटा सा फॉर्मूला है वी ए बी। अगर आपने इस तरह से लिखा है तो इसका मतलब क्या है, velocity of A with respect to B. क्या होता है, velocity of A with respect to B. तो जिसके रिस्पेक्ट में आप velocity निकाल रहे हैं उसको आपको स्टेशनरी रखना है, ठीक है। उसको क्या रखना है, आपको रेस्ट पोजीशन पे रखना है। तो हमारा जो बी पर्सन है वो रेस्ट पोजीशन पे है, ठीक है। बी के रेस्पेक्ट में हम एक ही velocity को फाइंड आउट कर रहे हैं, ठीक है। So V A minus V B, ये क्या है, relative velocity का एक छोटा सा फॉर्मूला है, V A minus V B. कब, जब velocity of A with respect to B है, ठीक है। तो velocity of ए क्या है, मीन्स ट्रेन में बैठा हुआ व्यक्ति या ट्रेन की velocity सेम ही है, ठीक है। क्या है, 10, सो 10 मीटर पर सेकेंड हो जाएगा, ओके। एंड वी बी, यहाँ पर जो पर्सन है वो तो क्या है, स्टेशनरी पोजीशन में, मतलब उसकी velocity 0, सो 0 मीटर पर सेकेंड। तो आपके पास relative velocity क्या है, 10 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। अब इसमें दो चीज इंपॉर्टेंट है, डायरेक्शंस भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगर ट्रेन इस डायरेक्शन में, हम जनरली जो राइट डायरेक्शन है उसके लिए हम पॉजिटिव वैल्यूज कंसिडर करते हैं। अब यहाँ velocity के प्लेस पे acceleration भी हो सकता है, ठीक है, acceleration भी हो सकता है और displacement भी हो सकता है, तो क्योंकि acceleration और displacement इन तीनों में डायरेक्शंस होती है, ठीक है, velocity में भी, तो तीनों में आपकी डायरेक्शन होगी। तो डायरेक्शन के लिए यहाँ पर इस डायरेक्शन के लिए पॉजिटिव एक्स एक्सिस के लिए आपको पॉजिटिव वैल्यूज लेनी है एंड अपोजिट के लिए आपको नेगेटिव लेना है, ठीक है। अगर यही ट्रेन इस डायरेक्शन में चलती, ठीक है, डिफरेंट या ऑपोजिट डायरेक्शन में आती, तो हम इससे नेगेटिव लेते, ठीक है, minus ten metre पर सेकेंड। क्लियर है? एंड यस, एक और इम्पोर्टेंट थिंग जो कि ए velocity of ए ये विथ रिस्पेक्ट टू ग्राउंड है, क्योंकि ट्रेन कहाँ पर ग्राउंड पे चल रही है, and velocity of B with respect to B ground है। क्यों? क्योंकि ये पर्सन भी ग्राउंड पे खड़ा हुआ है। ये क्यों हुआ, ये कॉन्सेप्ट हमने क्यों लगाया विथ रिस्पेक्ट टू ग्राउंड, ठीक है। ग्राउंड के लिए velocity तो जीरो है, बट जी का मतलब क्या है, जी को क्यों लगाना है? तो ऐसे भी प्रॉब्लम्स आ सकते हैं कि अगर आप ट्रेन के ऊपर किसी और को बिठा दे और उसकी velocity कुछ और है, ठीक है। मीन्स ट्रेन के ऊपर हम सपोज करते हैं एक मंकी बैठा हुआ है, ठीक है, हमारी एक प्रॉब्लम में इस तरह की ये प्रॉब्लम है, एक मंकी बैठा हुआ है और उसकी velocity कुछ और है, फाइव मीटर पर सेकेंड है, ठीक है। तो मंकी के, मंकी की जो velocity है वो विथ रिस्पेक्ट टू ट्रेन है, ठीक है, ना कि ग्राउंड है, ठीक है। मीन्स यहाँ पर क्या दिया हुआ है, velocity of monkey with respect to train A, ठीक है। सो, अगर आपको velocity of monkey with respect to ground find करना है तो यहाँ से क्या हो जाएगा, velocity of monkey minus velocity of train A, and ये विथ रिस्पेक्ट टू ग्राउंड होता है, ठीक है। तो इसके थ्रू, इस फॉर्मूले के थ्रू आप इजीली फाइंड कर सकते हैं velocity of monkey with respect to ground, ठीक है। या अगर ट्रेन की velocity दें तो train, train A with respect to ground, क्योंकि आपको ये वैल्यूज गिवन है, ठीक है। मंकी की velocity with respect to train means ये वाला जो velocity है आपका ये गिवन है, ठीक है, फाइव मीटर पर सेकेंड। क्या दिया हुआ है, velocity of monkey with respect to train five metre per second, ठीक है। एंड यस, मंकी किस डायरेक्शन में motion कर रहा है, अगर सेम डायरेक्शन में, ट्रेन के डायरेक्शन के सेम motion कर रहा है, सेम डायरेक्शन में motion कर रहा है, तो आपको velocity पॉजिटिव लेनी है, ठीक है। तो मैंने इस डायरेक्शन में ही motion करवाया है मंकी को, अगर ऑपोजिट होता तो माइनस लेते, ठीक है। तो यहाँ पर प्लस ले लिया आपने। एंड मंकी की velocity with respect to ground ये हमको फाइंड करना है, ठीक है। ट्रेन ए की velocity with respect to ground, तो ए की velocity है टेन, ठीक है। सो टेन, अब टेन पॉजिटिव है, ठीक है, सेम डायरेक्शन में, पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में टेन पॉजिटिव है, ओके। चलिए, तो velocity of monkey with respect to ground यहाँ से क्या हो जाएगा, five plus ten fifty metre per second. तो इस तरह से हम इन प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते हैं, ओके। Velocity का कॉन्सेप्ट आ गया, ठीक है। वो acceleration का भी यही है, acceleration का भी फॉर्मूला यही है, acceleration A with respect to B is equal to acceleration of A minus acceleration of B, okay. And with respect to ये भी ग्राउंड है, तो acceleration के लिए आपको सेम फॉर्मूला यहाँ पर यूज करना है, ठीक है। ये आपके टू फॉर्मूलेज इंपॉर्टेंट हो गए, ओके। चलिए, अब ऐसी भी प्रॉब्लम आ सकती है कि टू ट्रेन्स है, मतलब कि ये जो ऑब्जर्वर पॉइंट है, ऑब्जर्व पॉइंट है, उनके बीच का कुछ distance दे दिया है, ठीक है। मीन्स एक एग्जाम्पल करवाती हूँ मैं, ट्रेन ए, ठीक है, एंड ट्रेन बी, दो ट्रेन्स हैं और उनके बीच का distance दे दिया कुछ एस, अभी हम वेरिएबल सपोज कर लेते हैं, ठीक है, एच, S and A का velocity v one and B का velocity we to है, ठीक है। अब इनके बीच में आपको फाइंड करना है कि ट्रेन ए और बी किस पॉइंट पर सेम पॉइंट पर मीट होंगी, ठीक है, किस पॉइंट पर मीट होगी और कितने टाइम में, ठीक है। मीन्स आपको टाइम फाइंड करना है और कितने टाइम में वो आगे जाके मीट होगी, वो distance भी आपको फाइंड करना है, ठीक है। तो इस कॉन्सेप्ट को, इस अप्रोच को करने के लिए क्या करना है आपको, पहले तो एस आपको गिवन है, ठीक है। अब यहाँ दो velocity है तो velocity आप relative velocity ले लें, ठीक है। Means relative velocity one with respect to two, relative velocity आपने ले लिया, फाइंड कर लिया, ठीक है। अब एस आपको गिवन है तो यहाँ से आप टाइमिंग फाइंड आउट कर सकते हैं। टाइम इज इक्वल्स टू क्या होगा, v, v is equals to क्या होता है, v is equals to velocity is equals to displacement upon time. तो टाइम इज इक्वल्स टू होता है distance या सॉरी displacement अपॉन velocity हो जाएगा। तो यहाँ से आप टाइम नोट कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपके पास टाइम यहाँ पे फाइंड आउट हो गया तो आप distance को इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं। S is equals to V T, V one की, सॉरी ट्रेन ए की velocity we one है तो यहाँ पर we one, ठीक है, we one की वैल्यू पुट कर दीजिए और टी एक सेम टाइम में वो मीट होगी तो टी तो दोनों के लिए सेम है, ठीक है, टी की वैल्यू पुट कर दीजिए। ट्रेन बी के लिए भी velocity पुट कर देंगे, टाइमिंग पुट कर देंगे तो वो पोजीशन आपकी आ जाएगी, ठीक है, जिस टाइम पे दोनों ट्रेन मीट होंगी। तो इस तरह की प्रॉब्लम्स हम आगे देखते हैं, ठीक है। तो आपको velocity, relative velocity के जो कॉन्सेप्ट में एक छोटा सा ये वाला फॉर्मूला यूज करना है, ओके। चलिए प्रॉब्लम्स देखते हैं। ओके, देखिए two parallel rail tracks run north and south, ठीक है, मीन्स टू ट्रेन हैं जो कि नॉर्थ एंड साउथ में रन करती है, ठीक है। ट्रेन ए मूव साउथ, हम एक डायग्राम बना लेते हैं, हम इस, इस डायरेक्शन को नॉर्थ डायरेक्शन कंसिडर करते हैं और यहाँ ट्रेन ए मूव कर रही है, ठीक है। एंड विथ स्पीड, इसकी स्पीड क्या है, 54 kilometre per hour, okay. And train B moves S, S mean south and south north का ऑपोजिट, सो ऑपोजिट डायरेक्शन ये हो गया आपका, ठीक है। मीन्स ट्रेन बी यहाँ मूव कर रही है साउथ में विथ velocity, ठीक है, with velocity 90 kilometre per hour. तो इसकी velocity, सेकेंड ट्रेन की जो velocity है वो 90 किलोमीटर पर आवर है, क्लियर है। अब आपको फाइंड करना है velocity of B with respect to A, ठीक है, velocity of B with respect to A find करना है and velocity of ground with respect to B Okay, and velocity of monkey running on the roof of the train A, ठीक है, with velocity 18 kilometre per hour with respect to train B, ठीक है। मीन्स एक मंकी बैठा हुआ है ट्रेन ए के ऊपर और उसकी जो velocity है वो है 18। ये मंकी और मंकी की जो velocity है वो 18 किलोमीटर पर आवर है। Okay, and yes, train A, A के अगेंस्ट motion कर रहा है, ये देखना, मंकी जो है वो ट्रेन के अगेंस्ट, ट्रेन इस डायरेक्शन में, नॉर्थ डायरेक्शन में जा रही है तो मंकी उसके ऑपोजिट साउथ डायरेक्शन में motion कर रहा है। ओके, सो आगे as observed by a man standing on the ground, means velocity of monkey with respect to ground आपको फाइंड करना है, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि कोई आदमी, कोई मैन ग्राउंड पर खड़ा है तो उसके रिस्पेक्ट में, ठीक है, उसके रिस्पेक्ट में आपको मंकी की velocity फाइंड आउट करना है। ओके, तो वन बाय वन हम ये ए बी सी तीनों पॉइंट्स कवर करते हैं, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल आप इन किलोमीटर्स को सोल्यूशन में आप देखेंगे ये जो किलोमीटर्स है इसको मीटर पर सेकेंड, सॉरी किलोमीटर यहाँ पर आर है, ठीक है। सो किलोमीटर पर आर को आप मीटर पर सेकेंड में पहले कन्वर्ट कर लें, ठीक है, तो वो इजी हो जाएगा। अब मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट करने के लिए आपको मल्टीप्लाई करना होगा फाइव अपॉन एटीन का, ठीक है। यहाँ पर जैसे मंकी की velocity है, velocity ऑफ मंकी ये क्या है 18 kilometre per hour, so 18 multiply five by eighteen, ठीक है। सो ये आपका आ जाएगा 5 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। ये velocity ऑफ मंकी है तो एम कर दीजिए। Velocity of train A, A की velocity क्या है 54 kilometre per hour, so 54 kilometre में आप फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। ये एटीन थ्री सा फिफ्टी फोर, सो फाइव थ्री सा fifteen metre per second. And velocity of train B is 90, okay, so 90 kilometre per hour and यहाँ 90 मल्टीप्लाई फाइव बाई एटीन, ठीक है, एटीन, वन ज़ा एटीन, एटीन फाइव ज़ा नाइन्टी, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव मीटर पर सेकेंड। तो ये जो वेलोसिटीज़ हैं ये हमने मीटर पर सेकेंड में पहले कन्वर्ट कर ली। ओके, अब आपकी जो ए पॉइंट है, ए पॉइंट में आपको फाइंड करना है velocity of B with respect to A, ठीक है। ये जो पॉइंट ए है उसमें velocity of B with respect to A, इसी तरह से हम velocity, relative velocity को लिखते हैं, ठीक है। बी विथ रिस्पेक्ट टू, जिस, जिसके रिस्पेक्ट में लिखना है उसको आप पीछे लिखना है, ठीक है।
So V B minus V A हुआ, ठीक है, और ये ग्राउंड के रिस्पेक्ट में है। V B and V A ये जो आपको दिया हुआ है ये सभी विथ रिस्पेक्ट टू ग्राउंड है। ए और बी की जो velocity वो विथ रिस्पेक्ट टू ग्राउंड ही है, बट मंकी की जो velocity है वो with respect to train A है, ठीक है, ये ए कर दीजिए। सो वी बी, वी बी कितना है आपके पास 25, ओके, एंड डायरेक्शन भी मैटर करेंगे, डायरेक्शन तो बहुत इंपॉर्टेंट है। डायरेक्शन जो है ए की, सॉरी बी, अभी बी ट्रेन की जो velocity है वो ऑपोजिट है ए के, ठीक है, मीन्स नेगेटिव एक्स डायरेक्शन में है तो उसको नेगेटिव लेना है, तो यहाँ पे आपको नेगेटिव साइन पुट करना होगा। Okay, and minus V A, V A कितना है आपके पास 15 है और ये पॉजिटिव एक्स एक्सिस में, सो पॉजिटिव ही लेना, ठीक है, minus sign as it is and positive 15। Okay yes, तो यहाँ से क्या हुआ minus forty kilometre, sorry metre per second, ये कन्वर्ट कर दिया था ना आपने मीटर पर सेकेंड। सो ये आपका फर्स्ट पॉइंट हुआ, ओके, नेगेटिव velocity है। Okay, now point number second, second के according velocity of ground with respect to B आपको फाइंड करना है। ओके, सो इसे कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, first of all so velocity of ground with respect to B. Okay, so velocity of ground equal to velocity of ground minus velocity of train B. Clear है, velocity of ground तो हमेशा आपको जीरो ही लेना है, ठीक है। And this velocity of B, B train की velocity कितनी है, बी ट्रेन जो है उसका डायरेक्शन नेगेटिव एक्स एक्सिस में है, so direction negative x axis में है, इसीलिए आपको यहाँ पे माइनस लेना है, ठीक है, velocity को माइनस लेना है। एंड 90 किलोमीटर पर आवर, तो इसको आपने चेंज किया था 25 मीटर पर सेकेंड। ओके, सो माइनस ये जो साइन है ये तो एज इट इज रहेगा, बट velocity जो है वो नेगेटिव है, so negative of 25 metre per second. Okay, so minus minus plus हो जाएगा, so 25 metre per second is your answer. Okay, now point number C, point number C के according velocity of monkey running on the roof of the train A, ठीक है, ट्रेन ए के रूफ पर मंकी रन कर रहा है, ठीक है, अगेंस्ट इट्स motion, ठीक है, मीन्स ए जो ट्रेन ए का motion है उसके अगेंस्ट मंकी का motion हो रहा है। क्लियर, विथ velocity, मंकी की जो velocity है that is 18 kilometre per hour, so 18 को आपने कन्वर्ट कर दिया मीटर पर सेकेंड में, सो 5 मीटर पर सेकेंड मिला आपको। Okay, as observe by the man standing on the ground, means velocity of monkey with respect to ground आपको फाइंड करना है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर मैन जो है वो स्टैंडिंग है कहाँ पर, ग्राउंड पे, so velocity of monkey with respect to ground. But यहाँ पर इस कंडीशन में हम देखते हैं कि मंकी की जो velocity है वो with respect to train A given है, ठीक है, मीन्स हमें क्या गिवन है, velocity Velocity of monkey with respect to train A, ठीक है, ये गिवन है और ये क्या है आपके पास 5 मीटर पर सेकेंड, क्लियर है। अब इसे कैसे चेंज करें, तो हमने यही फॉर्मूला लगाना है relative velocity का। Velocity of monkey with respect to train A is equals to velocity of monkey minus velocity of train A, और ये क्या होता है with respect to ground, clear. यहाँ से monkey with respect to ground ये आपको फाइंड करना है, सो इसे एज इट इज रहना दीजिए आप। Okay, monkey with respect to train A is 5 metre per second and A train A की जो velocity है ग्राउंड के रिस्पेक्ट में वो है आपका 15 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। सो अब यहाँ प्लस आएगा कि माइनस आएगा, सो आप देख सकते हैं कि ट्रेन ए की जो डायरेक्शन है वो पॉजिटिव एक्स एक्सिस में और पॉजिटिव एक्स एक्सिस में हम हमेशा velocity को पॉजिटिव लेते हैं, बट, बट मंकी की जो डायरेक्शन है वो अगेंस्ट है, तो यहाँ पर आपको 5 लेना है बट 5 माइनस, क्यों? क्योंकि अगेंस्ट है ट्रेन के, ट्रेन ए के अगेंस्ट है, इसलिए यहाँ पे velocity को आपने माइनस लिया, ठीक है। एंड हियर 15, ओके, यहाँ से आप कैलकुलेशन करेंगे, सो क्या मिलेगा आपको, minus five plus fifteen is equals to velocity of monkey with respect to ground and that is velocity of monkey with respect to ground is 10 metre per second. Okay, तो ये आपकी जो ए बी सी तीनों प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। इजीली है, आपको सिर्फ एक छोटा सा ये फॉर्मूला है, ये पुट करना है और थोड़ा सा कॉन्सेप्ट को समझना है कि velocity with respect to ground है या velocity of with respect to जो भी आपके पास ऑब्जेक्ट दिया हुआ है उसके। ओके, चलिए अब नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल के according two cars A and B are at position 100 metre and 200 metre from the origin, ठीक है, at t is equals to 0 means initially पहले सभी प्रॉब्लम्स का पॉसिबल हो सके तो डायग्राम बना लीजिए, ठीक है, तो ही प्रॉब्लम्स आपकी इजीली सॉल्व हो पाएगी। तो हम क्या करते हैं, ट्रेन ए और ट्रेन बी बनाते हैं और एक ओरिजिन बना लेते हैं, ठीक है। सो ये आपका ओरिजिन है, ठीक है, और यहाँ पर टाइमिंग कितना है, 0। अब ओरिजिन से ट्रेन ए 100 मीटर है, ठीक है, मीन्स ओरिजिन से हम ट्रेन ए को यहाँ मान लेते हैं और यहाँ का जो distance है that is 100 metre. Okay, and origin से ट्रेन बी 200 मीटर है, ठीक है, मीन्स ए का डबल हो जाएगा। सो ये जो आपका है यहाँ पर आप ट्रेन बी को ले लें और ये ओरिजिन से कितना distance है बी ट्रेन का, सॉरी कार का, 200 मीटर।
Okay, ए का distance 100 है, बी का जो distance है ओरिजिन से वो 200 है, तो ऑब्वियस सी बात है ए और बी का जो distance है, ए और बी का जो बीच का जो distance है that is 100 metre, क्योंकि 200 माइनस 100 करेंगे। Okay, so 100 metre is the distance between, और we can say displacement between car A and car B. Okay, यहाँ तक क्लियर है। चलिए, दे स्टार्ट, कार स्टार्ट हुई simultaneously with constant velocity 10 metre per second and 5 metre per second respectively. Means A का जो velocity है that is 10 metre per second and B की जो velocity है वो है आपकी 5 मीटर पर सेकेंड, ठीक है, 5 मीटर पर सेकेंड। और एक और इम्पॉर्टेंट थिंग दिया हुआ है यहाँ पर, सेम डायरेक्शन, ठीक है, मीन्स ए की जो डायरेक्शन है वो सेम डायरेक्शन है बी की, या तो आप इस तरह से ले सकते हैं, ठीक है, पॉजिटिव एक्स एक्सिस में या नेगेटिव एक्स एक्सिस में, दोनों का डायरेक्शन सेम लेना है, बट ओके क्लियर है। अब आपको कैलकुलेट करना है, calculate the time and position at which they will overtake one and another, ठीक है। मीन्स ट्रेन, कार ए भी रन कर रही है, कार बी भी रन कर रही है, ठीक है। तो आपको वो पॉइंट बताना है जब ये दोनों कार्स एक दूसरे को ओवरटेक करेगी, मतलब एक दूसरे को एक पॉइंट पर, एक पर्टिकुलर पॉइंट पर मीट होंगी, ठीक है, एंड किस पॉइंट पर कितने टाइम में, ठीक है, पॉइंट मीन्स कितनी पोजीशन, कितना distance होगा, ठीक है, ट्रेन ए से कितना distance होगा, ट्रेन बी से कितना distance होगा जिस पॉइंट पर ये दोनों एक दूसरे को ओवरटेक करेगी। ओवरटेक का मतलब कि उस पॉइंट पे मिलेंगी, ठीक है, एंड कितना टाइम लगेगा, ठीक है, तो ये आपको बताना है। हम क्या करेंगे, relative velocity का कॉन्सेप्ट यूज करेंगे, ठीक है, मीन्स ए और बी के बीच का जो relative velocity है वो फाइंड कर लेंगे। Distance तो पता है, velocity पता है, distance सॉरी displacement पता है, तो आप इजीली टाइम को फाइंड आउट कर सकते हैं, क्योंकि velocity के रिस्पेक्ट में आप हमेशा displacement लेते हैं, इसीलिए distance कहना गलत होगा, displacement is the right word. Okay, तो चलिए अभी हम relative velocity निकालते हैं। A relative velocity A with respect to B is equals to V A minus V B, ठीक है, सेम डायरेक्शन है तो आपको साइन में कोई चेंज नहीं करना है, दोनों साइंस पॉजिटिव लेना है, ठीक है। 10 V A is ten, 10 metre per second and B is 5, so 5, so we have 5 metre per second is the relative velocity. Okay, and displacement कितना है, S is equals to 100 metre, दोनों ट्रेन के बीच का जो displacement है वो 100 मीटर है। Then अब आप इजीली फॉर्मूला पुट करके v is equals to क्या होता है, velocity is equals to displacement upon time, तो यहाँ से आप टाइम की वैल्यू को फाइंड आउट कर सकते हैं, time is equals to distance sorry displacement upon velocity. Okay, चलिए displacement हुआ हंड्रेड एंड velocity हुई five. So we get t is equals to time कितना हुआ, फाइव टू ज़ा ten, twenty seconds, twenty second after twenty second दोनों कार्स पॉइंट पर मीट होगी, किसी भी पॉइंट पर मीट होगी, ठीक है। अब हमें कार ए का उस पॉइंट से distance and car B का उस पॉइंट से distance बताना है, ठीक है। तो डिफरेंट डिफरेंट distance भी आप बता सकते हैं और ओरिजिन से भी distance बता सकते हैं। कैसे, देखो, यस, हम क्या करते हैं, हमारा आपका जो कार ए ले लिया, हमने क्या लिया, कार ए ले लिया अभी, ठीक है। ए की बात करें तो कार ए का velocity कितनी है, velocity है आपकी ten metre per second and time है ट्वेंटी सेकेंड। तो यहाँ से यही फॉर्मूला पुट करके आप एस की वैल्यू पुट कर सकते हैं, ठीक है। एस की वैल्यू को फाइंड आउट कर सकते हैं। एस इज इक्वल्स टू यहाँ से वी इंटू टी हुआ। वी की वैल्यू क्या है आपके पास टेन एंड टी की वैल्यू है ट्वेंटी, सो टू हंड्रेड मीटर, ठीक है। displacement कितना है two hundred metre, means car A जो है वो टू हंड्रेड मीटर तक जाएगी, then car B से ओवरटेक करेगी, कार बी पर मिलेगी। ओके, अब कार बी की बात करें, क्योंकि कार, दोनों कार की पोजीशन डिफरेंट है, सो distance भी उस पॉइंट से डिफरेंट होगी। कार बी की बात करें, सो कार बी के लिए velocity कितनी है फाइव मीटर पर सेकेंड, तो यहाँ distance भी चेंज हो जाएगा। ओके, टाइम सेम है twenty second, so here displacement S is equals to क्या हुआ five into twenty and that is hundred metre. Clear. तो ये हुआ आपका पॉइंट बी से हंड्रेड मीटर कोई पॉइंट होगा, किसी कोई भी पॉइंट ले लो, ओ डैश मान लो, इस पॉइंट पर कार ए बी को ओवरटेक करेगी या फिर मिलेगी, और, अ, बी से, सॉरी, ओरिजिन से इसका distance, इस पॉइंट का जो distance है that is three hundred metre, ठीक है। टोटल जो ओरिजिन का distance है इस पॉइंट से, जिस पॉइंट पर दोनों कार्स मीट हो रही हैं, that is three hundred metre. Clear है ये वाला क्वेश्चन आपका। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका the distance between Ahmedabad and Vadodara is hundred kilometre, ठीक है। मीन्स हम दो सिटी ले रहे हैं, कौन सी सिटीज हैं, एक तो अहमदाबाद है तो इसे ए से रिप्रेजेंट कर देते हैं एंड वडोदरा है तो इसे वी से रिप्रेजेंट कर देते हैं। और दोनों का जो distance है, दोनों के बीच का जो distance है वो है हंड्रेड किलोमीटर। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है two train set off simultaneously from Ahmedabad and Vadodara. ठीक है, मीन्स अहमदाबाद एंड वडोदरा से two trains towards each other. ठीक है, टू टू ट्रेन्स चलती हैं and towards each other means एक ही जो डायरेक्शन है वो वडोदरा के साइड है एंड वडोदरा की जो ट्रेन, वडोदरा से जो ट्रेन चल रही है वो अहमदाबाद की तरफ टूवर्ड्स ईच अदर है। ठीक है, डायरेक्शंस दोनों के ऑपोजिट हैं। Okay, the speed of the trains are 45 kilometre and 30 kilometre respectively. Means ए का मीन्स अहमदाबाद का जो ट्रेन है, अहमदाबाद से जो ट्रेन चल रही है उसका स्पीड जो है वो है 45 किलोमीटर पर आवर। ठीक है, क्या है 45 kilometre per hour. And again Vadodara से जो ट्रेन चल रही है उसकी जो स्पीड है that is 30 kilometre per hour. ठीक है, अब यहाँ पर देखिए एटीन फाइव अपॉन एटीन से मल्टीप्लाई करने के बजाय हम ना करें तो बेटर है, क्योंकि लास्ट के क्वेश्चन में सारी डिजिट्स कैंसिल आउट हो रही थी हम और हमें एक रियल नंबर मिल रहा था। ठीक है, पॉइंट में नहीं मिल रहा था। बट यहाँ पर आप फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको फ्रैक्शनल डिजिट मिलेगा और जो कि आपके प्रॉब्लम्स को थोड़ा कॉम्प्लिकेट कर देगा। तो इसीलिए हम इसे किलोमीटर पर आवर में ही रहने देते हैं। क्लियर? अब देखिए क्या कैलकुलेट करना है आपको, when will they cross each other. When means कब, ठीक है, मीन्स कब वो एक दूसरे को क्रॉस करेंगी, मीन्स टाइम आपको बताना है। यहाँ पे आपको क्या फाइंड करना है, टाइमिंग। ओके, ओनली टाइमिंग बताना है आपको, ठीक है, distance नहीं बताना है, ओनली टाइमिंग कि वो एक दूसरे को कब क्रॉस करेंगी। क्लियर है? तो क्या करते हैं हम, वही अप्रोच लगाते हैं relative velocity की। ठीक है, relative velocity of Ahmedabad with with respect to Vadodara. ठीक है, v is equals to V A minus V B. ठीक है, अहमदाबाद के लिए velocity कितनी है, 45 एंड पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में है, सो पॉजिटिव लेना है आपको, माइनस यहाँ नेगेटिव एक्स एक्सिस में, ठीक है, ऑपोजिट डायरेक्शन में, तो velocity को आपको नेगेटिव लेना है 30 kilo per hour. Okay, so 45 plus 30 कितना हुआ, 75 kilometre per hour. That is the relative velocity. Okay, relative velocity है आपके पास, आपके पास displacement है, ठीक है, दोनों के बीच का, S is equals to hundred kilometre. Okay, so आप इजीली फॉर्मूला पुट कर दीजिए, v is equals to displacement upon time. So time is equals to displacement upon velocity. S कितना है 100 एंड v कितना है, velocity क्या है, आपको relative velocity लेना है 75, तो ये 25 से कैंसिल आउट हो जाएगा, थ्री जा एंड फोर जा, so four by three second is your answer. Four by three second means approx one point थ्री समथिंग सेकेंड में दोनों ट्रेन्स एक दूसरे को क्रॉस करेंगे, ठीक है। सो बच्चा आई होप आपको ये तीनों न्यूमेरिकल्स क्लियर हुए होंगे। अब हम नेक्स्ट वीडियो में नया चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं और सारे न्यूमेरिकल्स में जो भी एक्सरसाइज के न्यूमेरिकल्स हैं वो सभी न्यूमेरिकल्स आपको करवाऊंगी, बट थोड़ा सा इसीलिए मैं रुकी हुई हूँ ताकि आपको सभी चैप्टर्स के कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए और उसके बाद हम अच्छे से न्यूमेरिकल करें, ठीक है। वन शॉट वीडियो आपका रिवीजन के जैसा होगा और भी आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी उसमें और इजीली आप न्यूमेरिकल भी कर पाएंगे, ठीक है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में चैप्टर फोर वेक्टर्स की बात करेंगे, ठीक है, means motion in a plane, ठीक है। मोशन इन वन डी अभी तक पढ़ा है हमने, चैप्टर थ्री में हमने क्या पढ़ा, motion in a one D, ठीक है, ओनली एक डायरेक्शन, और इनमें टू डायरेक्शंस होती है, पॉजिटिव और नेगेटिव। बट प्लेन या फिर स्पेस में अगर जाए टू डी और थ्री डी की बात करें, देन वहाँ पर आपको डायरेक्शंस के लिए, डायरेक्शन क्या, क्या होती है, डायरेक्शंस वहाँ पे पॉजिटिव और नेगेटिव नहीं लेना है, डायरेक्शंस के लिए आपको वेक्टर्स यूज़ करना है और वेक्टर का पूरा डिटेल्ड स्टडी आपका चैप्टर फोर में है। सो वो करेंगे, काफ़ी मज़ा आने वाला है। So stay tune and keep watching, keep learning. Thank you so much.